आवास पाने के लिए दर दर भटक रहे हैं ग्रामीण पनवाड़ी विकासखंड क्षेत्र के लोग। योगी सरकार के होते हुए भी अगर गरीबों को नहीं मिल सका सरकारी योजनाओं का लाभ तो फिर कब मिलेगा प्रधान जी बताए। खबर महोबा पनवाड़ी से। यह विकासखंड पनवाड़ी क्षेत्र के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों को सरकार की जनकल्याणकारी योजनाओं का लाभ निचले तबके के लोगों को नहीं मिल पा रहा है, चाहे वह आवास हो या शौचालय हो या बकरी सेट अन्य योजनाएं गरीब लोगों को नसीब नहीं हो पा रही है, क्योंकि आरोप है कि ग्राम प्रधानों के द्वारा आवास देने के नाम पर पैसों की बड़ी मांग की जाती है, जिससे गरीब परिवार के लोग पैसे देने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। पैसे ना देने पर उस गरीब व्यक्ति का लिस्ट से तक नाम कटवा दिया जाता है। ऐसा ही मामला ग्रामीण क्षेत्रों के हैबतपुर खंगार, स्योडी, नेकपुरा, बुडेरा सहित कई गांव में देखने को मिल रहा है, जिससे गरीब परिवार को कई सालों से आवास पाने के लिए विकास कार्यालय के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं। और वही आरोप यह है कि विकासखंड पनवाड़ी क्षेत्र के अधिकांश ग्राम प्रधानों के द्वारा आवास के नाम पर पाँच हजार से लेकर दस हजार तक की मांग की जा रही है, जिससे गरीब परिवार पैसा नहीं दे पाता है तो उस परिवार को शासन की योजनाओं का लाभ नहीं मिल पाता, जिसके चलते कई परिवार के लोग कच्चे मकानों में पन्नी डालकर गुजर बसर कर रहे हैं, मगर प्रधानों एवं सचिवों के द्वारा अनदेखा किया जा रहा है। विकास खंड अधिकारी से जब इस संबंध में बात की गई तो उन्होंने कहा कि लिस्ट में अगर नाम होगा तो आवास जरूर मिलेगा, अगर नहीं है तो वह अपने डॉक्यूमेंट ग्राम विकास अधिकारी के यहाँ पर जमा करा दें, जिससे उनका लिस्ट में नाम फीड किया जा सके एवं उन सभी को आवास मुहैया कराया जा सके। आप देखते रहे हैं दर्शकों की पहली पसंद BS live news channel से ब्यूरो चीफ Santosh koshik की विशेष रिपोर्ट। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।
भैया नाम क्या है और कहाँ के हो, क्या समस्या है?
अच्छा, हैबतपुरा के बस्सू।
नाम क्या है आपका?
बस्सू सिंह है जी।
अच्छा, तो क्या समस्या है?
समस्या ये है जी, मैं गरीब आदमी हूँ, तीन चार बाल बच्चे हैं, वो आवास नहीं मिल रहा है और कच्चे मकान है और पन्नी छवि है और किसी से भी आप पूछ लो, मकान जिसके पक्के मकान है उनका मकान भी आ रहा, हमारे पास मकान भी नहीं है, तो हम रहने के लिए नामुमकिन है हमारा।
जी। अच्छा। अच्छा अच्छा। तो मतलब इसकी प्रधान जी को कहा आपने एक आध बार?
प्रधान जी को बोला तो प्रधान जी कह रहे थे कि हो जाएगा, वो नहीं होगा हमारा काम, प्रधान जी करेंगे भी नहीं।
क्यों, क्या वजह है?
वजह ये है कि हमने उन ताई उन, उनने वोट नहीं दे, गांव के भी कटवा देते हैं और प्रधान जी बिल्कुल सुनते भी नहीं हैं।
अच्छा।
हमारी बात को। मकान में तीन तीन चार चार बाल बच्चे और रहने के लिए बिल्कुल दिक्कत ही दिक्कत है। दरवाजे एक नहीं, मिट्टी के मकान बना रखा है।